हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम देखेंगे अनुस्वार के बारे में और अनुनासिक के बारे में। चलो पढ़ लेते हैं अनुस्वार की परिभाषा। अनुस्वार व्यंजन का चिन्ह है। यह वर्णमाला के प्रत्येक वर्ग के पंचम वर्ण के स्थान पर बिंदी बिंदी के रूप में प्रयुक्त होता है। अपने ही वर्ग के किसी व्यंजन से पहले हलंत रूप में आने पर पंचमाक्षर का प्रयोग अनुस्वार के रूप में होता है, जैसे कंगन, संबंध, चंचल, पंख। चलो अभी पढ़ लेते हैं अनुनासिक के बारे में। जिन स्वरों का उच्चारण मुख व नासिका दोनों से होता है, वह अनुनासिक स्वर कहलाते हैं। अनुनासिक स्वरों को लिखने के लिए चंद्र बिंदु का प्रयोग किया जाता है, जैसा का आँगन, कहाँ। सो दोस्तों, लगता है आपको समझ आ गया है। तो मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो दोस्तों, अगले वीडियो में आपके साथ अलग टॉपिक के साथ मिलूंगी। तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।